तस्वीरें हम दिखा रहे हैं आपको बच्चों के वैक्सीनेशन की। 15 से 18 साल के एज ग्रुप के जो बच्चे हैं उनका वैक्सीनेशन आज से शुरू हो गया है। अभी हम मौजूद हैं एमसीडी के सबसे बड़े अस्पताल हिंदू राव में और यहाँ पे आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि बच्चों की वैक्सीनेशन के लिए अच्छी खासी लाइन लगी हुई है। अभिभावकों के साथ ये बच्चे आए, लेकिन अभी क्योंकि वैक्सीनेशन सेंटर का जो एरिया है यहाँ पे भीड़ ना लगे, कोविड अप्रोप्रिएट जो बिहेवियर है उसका पालन होता रहे, इसलिए अंदर केवल वही बच्चे आ सकते हैं जो कि वैक्सीन लगवाने वाले हैं। तो हम इन बच्चों से बात करके पूछेंगे इनका अनुभव कैसा है, क्या किसी बात का डर है, एक्साइटमेंट है, क्या सारी चीजें हैं। क्या नाम है आपका बाबू?
Daksha.
आ, क्या उम्र है आपकी और आप किस क्लास में पढ़ते हो?
Sixteen and I am in class eleventh.
आ, तो ये बताइए अभी आपको Vaccine से आपको क्या लग रहा है, क्या फ़ायदा होगा? आप लोग का बोर्ड एग्जाम भी होता है और ऑफलाइन के लिए भी आप लोग बोल रहे थे, ऑनलाइन एग्जाम, तमाम परेशानियां थी, क्या लग रहा है वैक्सीनेशन से फ़ायदा होगा?
हो भी सकता है एंड नहीं भी हो सकता है, क्योंकि काफ़ी सारे पेरेंट्स आगे नहीं आ रहे हैं बच्चों को वैक्सीन दिलवाने के लिए। एंड हमारे तो बोर्ड्स कैंसिल हो गए थे, हम अभी तो हम इलेवेंथ में आ गए हैं, तो हो सकता है कि एडवांटेज हो या ना हो, बट it's better कि जल्दी वैक्सीनेशन सबका हो जाए।
तो देखिए ये बात बच्चे भी समझ रहे हैं कि वैक्सीनेशन आप जल्द से जल्द कराइए। नाम क्या है आपका?
Salvika.
आ, आप किस क्लास में पढ़ते हो, एज क्या है आपकी?
Fifteen years, I am in class tenth.
तो ये बताइए किसी बात का डर है या फिर एक्साइटमेंट है वैक्सीनेशन के लिए, क्योंकि आज पहला दिन है जब आप लोगों को वैक्सीन लग रही है।
मोस्टली एक्साइटमेंट है क्योंकि ये प्रॉब्लम अब बहुत देर तक चल रहा है। ऑफलाइन क्लासेस में ज़्यादा नॉर्मल लगता है क्लास में बैठ के पढ़ने में।
यानी पढ़ाई अफेक्ट हो रही थी, अब नहीं होगी लग रहा।
हाँ, अब कम होगा पहले से। नॉर्मल आने में टाइम लगेगा, लेकिन अब फैसिलिटेट हो जाएगा वो प्रोसेस।
तो देखिए बच्चे भी कह रहे हैं कि कम से कम ये तो होगा कि पढ़ाई नॉर्मल तरीके से हो पाएगी, क्योंकि ऑनलाइन के चलते बहुत पढ़ाई भी बच्चों की नुकसान हुई है। नाम क्या है आपका?
Ma'am ma'am Chand Kumar.
आ, क्या उम्र है आपकी, किस क्लास में पढ़ते हो आप?
मैम ट्वेल्थ में सेवेंटीन ईयर।
आ, ये बताइए क्या लग रहा है आपको वैक्सीन लगने से कुछ फायदा होगा?
हाँ जी मैम, फ़ायदा होगा, बिल्कुल होगा मैम। ये कोरोना के रोकने के बहुत मैं
पढ़ाई को लेकर बहुत आप लोग बोल रहे थे कि नुकसान हो रहा है ऑनलाइन पढ़ाई से, उस पर भी कुछ असर पड़ेगा?
मैम दो साल से मैं स्कूल नहीं गया, कभी कभी मतलब एक आध बार गया, लेकिन घर में बैठे बैठे मैम मतलब बहुत ज़्यादा ज़्यादा मतलब डिप्रेशन में जैसा हालत आ गई। अब यस मैम, अब उम्मीद लग रही है कि हम हम स्कूल जाके मतलब ऑफलाइन पढ़ाई कर सकेंगे।
तो आप कम से कम बाहर जा पाओगे। तो देखिए बच्चों में एक उत्साह है कि कम से कम बाहर जा सकेंगे बिना डरे, कम से कम पढ़ाई कर पाएंगे, क्लासेस दोबारा सामान्य तरीके से चल पाएंगी। नाम क्या है आपका?
मैम, मेरा नाम हर्ष।
आ, ये बताइए किस क्लास में आप, एज क्या है आपकी?
सेवनटीन एज है।
तो ये आ, आप ट्वेल्थ में हैं, आप वैक्सीनेशन जो है आप लोग का आज पहला दिन है, एक्साइटमेंट है या फिर डर है?
ज़्यादा, बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट और डर तो नहीं है, किस चीज़ का डरना, जब ना कोरोना ही हो, होगा उसी के लिए वैक्सीन है तो ठीक ही हो जाएंगे बस।
तो ये बताइए कि पढ़ाई आप लोगों की बहुत प्रभावित हुई क्योंकि आप लोग जा नहीं पा रहे थे बाहर, आपको लगता है क्या असर होगा इस पर, कुछ फायदा आपको?
देख फ़ायदा है ना, बोर्ड्स एग्जाम हो जाएंगे हमारे सेकंड टर्म के, फर्स्ट तो हो गए थे।
तो इंतजार कर रहे थे इसका?
बिल्कुल, बहुत ज़्यादा इंतज़ार था कि ना बोर्ड्स हो हमारे।
तो आप देखिए कि बच्चे जो हैं वो काफ़ी उत्साहित हैं, कह रहे हैं कि हमें इंतजार था कि कम से कम Vaccine आ जाए तो हम Vaccine लगवा लें, क्योंकि पढ़ाई की जहां तक हम बात करें तो दो साल से पढ़ाई काफ़ी प्रभावित हुई है बच्चों की, जिसके बाद से और ऑनलाइन तरीके से पढ़ाई भले ही चल रही हो, लेकिन लगातार जो स्टूडेंट्स हैं वो बोल रहे थे कि पढ़ाई में काफ़ी नुकसान हुआ है। तो इस वजह से Vaccine आने के बाद से बच्चे काफ़ी उत्साहित हैं कि कम से कम अब बिना डरे स्कूल जा पाएंगे, कम से कम बिना डरे एग्जाम दे पाएंगे, बिना डरे बाहर जा पाएंगे। और बड़ी संख्या में बच्चे इस वैक्सीनेशन ड्राइव में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। पहला दिन है, उत्साहित हैं बच्चे और बड़ी संख्या में आ भी रहे हैं। तमाम जगहों पे जो तमाम हॉस्पिटल्स है, सब जगह से तस्वीरें ऐसी ही आ रही हैं कि अभिभावकों के साथ बढ़ चढ़ के ये बच्चे वैक्सीनेशन में हिस्सा ले रहे हैं। कैमरा पर्सन राजेश कुमार के साथ निवेदिता शांडिल्य, abp news, Delhi.
ABP news आपको रखे आगे।